Hello friends, welcome to my YouTube channel the pet vision. This is SAHIL MALIK, your host and your vet. तो गाइस आज मैं आपको metronidazole के बारे में बताने वाला हूं कि dogs के अंदर इसके क्या-क्या यूजेस होते हैं, क्या-क्या इसके साइड इफेक्ट्स होते हैं, क्या इसकी डोज रेट रहती है, हमें क्यों यूज करना चाहिए। तो गाइस कंप्लीटली इस वीडियो के अंदर आपको बताया जाएगा, तो वीडियो को एंड तक देखना है और ऑब्जर्व करना है जो भी पॉइंट्स आपको बताया जाएगा। तो गाइस सबसे पहले तो जो metronidazole है वो एक एंटी प्रोटोजोल और एक एंटी बैक्टीरियल ड्रग्स होती है। बेसिकली गाइज ये जो है ओरल सस्पेंशन में मिलेगी आपको, यानी बेसिकली लिक्विड फॉर्म में मिलेगी आपको। ये कैप्सूल की फॉर्म में भी मिल सकती है और साथ में ये टैबलेट्स की फॉर्म में भी आपको मिल सकती है। तो गाइज ये एक टाइप की एंटीबायोटिक होती है, इसको हम एंटीबायोटिक ही बोलेंगे। तो गाइज बेसिकली आज मैं बात करूंगा आईवी फ्लूइड की। अब आईवी फ्लूइड के अंदर बेसिकली जो हम सेलाइन वगैरह देते हैं ना, डीएनएस, आरएल देते हैं, तो गाइज parvo virus के अंदर एक छोटी सी बोतल और आपने देखी होगी जैसा कि स्क्रीन पे नजर आ रहा है आपको, तो गाइज ये metronidazole होती है। तो गाइज ये जो metronidazole होती है इसको हमें आईवी देना है। आईवी का मतलब होता है इंट्रावेनस। तो गाइस अब मैं बात करता हूं हमें metronidazole को किन किन डिजीज के अंदर यूज करना चाहिए। अगर गाइस हमारे डॉग को diarrhoea हो, डिसेंट्री हो, diarrhoea यानी लूज मोशन, दस्त लगना, डिसेंट्री यानी उसके अंदर ब्लड आना, यानी diarrhoea में लूज मोशन में अगर ब्लड आ रहा है तो उसके अंदर भी आप इसका यूज कर सकते हो। इंटेस्टाइनल प्रॉब्लम से रिलेटेड कोई भी इश्यू हो तो उसमें भी आप इसका यूज कर सकते हो। अगर गाइज लीवर की सिचुएशन डैमेज है, खराब है, तो उस सिचुएशन में भी आप इसका यूज कर सकते हो। बेसिकली लीवर इन्फेक्शन में यूज कर सकते हो। URT infection basically upper respiratory tract infection में यूज कर सकते हो। कोलाइटिस एक डिजीज होती है, उसके अंदर आप इसका यूज कर सकते हो। अगर ये एंटी इंफ्लामेटरी बॉल डिजीज है आपके डॉग को तो उसके अंदर भी इसका आप यूज कर सकते हो। तो बेसिकली ये थे इसके यूज। अब गाइज मैं आपको बताऊंगा इसकी तीन फॉर्म, जैसा कि मैं पहले भी आपको बताया है। ये गाइज कैप्सूल की फॉर्म में आती है, टैबलेट की फॉर्म में आती है और लिक्विड यानी सस्पेंशन की फॉर्म में भी आती है। तो गाइज ये बेसिकली एक एंटीबायोटिक होती है, तो कौन-कौन से बैक्टीरिया को किल करेगी और ये जरूर ध्यान देना है कि dogs और कैट दोनों में ये यूज होती है। तो गाइज ये गियार्डिया जो बैक्टीरिया होते हैं उनके अंदर, ट्राइकोमोनास के अंदर, एंटमीबा हिस्टोलिटिका के अंदर और बेलेटिडियम के अंदर भी बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल प्रूफ हुआ है। अगर वो बैक्टीरिया आपको शो हो रहा है, कल्चर के अंदर आ रहा है, तो उसके अंदर आप metronidazole ज़रूर दे सकते हैं अपने डॉग को, आपको एक अच्छा result देखने को मिलने वाला है। तो गाइज अब मैं बात करूंगा इसके साइड इफेक्ट की, जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जानना। देखिए गाइज अगर आपके डॉग को मसल ट्रेमर्स हो रहा हो या पहले से अगर मसल ट्रेमर है और उसके अंदर आप metronidazole दे रहे हो तो आपको बिल्कुल नहीं देना है, बिकॉज अगर आपने metronidazole दी तो मसल ट्रेमर्स और ज़्यादा बढ़ जाएंगे। यानी न्यूरो से रिलेटेड कोई भी इशू है नर्व से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है, न्यूरोलॉजिकल जो भी कंडीशन है, तो उसके अंदर आपको इसका यूज नहीं करना, बिकॉज अगर आप इसका यूज कर रहे हो तो न्यूरोलॉजिकल सिम्टम या न्यूरोलॉजिकल साइंस और भी ज्यादा आपको देखने को मिलेंगे। तो गाइस न्यूरोलॉजिकल साइंस के अंदर आपको यूज नहीं करना, अगर मसल ट्रेमर हो रही है उसके अंदर आपको यूज नहीं करना, अगर आपने लगा दिया तो ये हो सकता है आपके डॉग को। अगर आपने ये रेगुलर दे रहे हो तो गाइस सीजर्स डेवलप हो सकते हैं आपकी डॉग की बॉडी के अंदर, साथ में ही वॉमिटिंग हो सकती है, आई ट्विचिंग हो सकती है, और आई ट्विचिंग के साथ साथ आपको वीकनेस नजर आएगी, आपका डॉग बहुत ही ज्यादा वीक हो जाएगा, ठीक है। तो ये बेसिकली थे जो साइड इफेक्ट थे। और साथ में गाइस एक है एनोरेक्सिया। एनोरेक्सिया मतलब भूख ना लगना, आपके डॉग को भूख नहीं लगेगी, खाना पीना वो बिल्कुल ही छोड़ देगा। तो गाइस ये इसके रहते हैं साइड इफेक्ट। एक आता है गाइस स्किन डिसऑर्डर, जो इसका मेन एक साइड इफेक्ट है, वो स्किन डिसऑर्डर है गाइस क्यूटेनियस वास्कुलाइटिस, जैसा कि आपको स्क्रीन पे भी नजर आ रहा होगा। अगर ऐसी सिचुएशन है तो गाइस metronidazole उसके अंदर आपको बिल्कुल भी नहीं देना है, और अगर आप दे रहे हो, अगर आपको ऐसा साइड इफेक्ट देखने को मिल रहा है तो तुरंत उसको आप बंद कर दो। तो गाइस एक पॉइंट मैं आपको एडिशनली बता रहा हूं, स्टार पॉइंट आप लगा लो। देखिए गाइस क्या होता है कि जब भी हम हमारे डॉग को अगर पार्वो हो गया, हम अपने वेटनरी डॉक्टर के पास लेके जा रहे हैं, तो वो फ्लूइड थेरेपी देते हैं, यानी बेसिकली सलाइन वगैरह देते हैं, तो वो साथ में metronidazole भी लगाते हैं। उनका मेन पर्पस यही होता है कि वो दो टाइप के एंटीबायोटिक्स यूज कर रहे हैं जिससे अच्छा result मिले, बिकॉज ये एंटी प्रोटोजोल ड्रग्स हैं, एंटी प्रोटोजोल जो मेडिसिन जो होती हैं वो हैं जो बहुत ही अच्छा result देंगी parvo virus के अंदर भी। तो गाइज आप इसका यूज कर सकते हो अगर आप एक वेटनरी डॉक्टर हो, अगर आप एक वेटनरी जो हमारे जो स्टूडेंट्स होते हैं वो अगर आप videos वगैरह वॉच करते हो तो गाइज उनके लिए बहुत ही अच्छी ये एक टॉपिक रहेगा, यानी metronidazole के बारे में उनको पता होना चाहिए। तो गाइज अब मैं बात करूंगा इसकी डोज रेट के बारे में। देखो गाइज लार्ज एनिमल की डोज रेट को हम लेकर नहीं चलेंगे, हम तो हमारे dogs और cats की ही बात चलेंगे। तो गाइज इसकी जो डोज रेट रहती है, वैसे बेसिकली दोनों डोज रेट कॉमन ही होती है, पाँच से पंद्रह एम जी पर के जी बॉडी वेट इसकी डोज रेट रहती है। तो गाइस अगर आप 100 एम एल की एक बोतल लेके आते हो, बेसिकली जो ये बोतल आती है, जो पैकेजिंग आती है, उसके अंदर आपको 500 एम जी metronidazole देखने को मिलेगा। तो गाइज आप डोज रेट कैलकुलेट कर सकते हो इससे, ठीक है। और डोज रेट अगर आपको कैलकुलेट नहीं करनी आती तो मैंने वीडियो बनाई हुई है, आप उसे वॉच करके डोज रेट का एक फॉर्मूला है वहां पे, तो आप उसको देख के एक एग्जैक्ट एक डोज रेट वहां से आप निकाल सकते हो। और गाइज ये जरूर ध्यान देना है इसका रूट क्या होता है, आईवी इसका रूट होता है, इंट्रावेनस रूट होता है। अगर गाइज इंट्रावेनस आप दे रहे हो, अकेले अगर आप इसका यूज कर रहे हो तो गाइज आपको ये आईवी स्लो ही देनी है। अगर आप इसके अंदर कुछ एडिशनली कोई ऐड कर रहे हो कोई, तो आप थोड़ा फास्ट कर सकते हो, लेकिन गाइज आपको ये स्लो ही देना है। तो गाइज मैं आशा करूंगा आज की जो हमने वीडियो बनाई है आपके लिए यूजफुल रही होगी, आपकी नॉलेज इंप्रूव हुई होगी। Thank you so much for watching this and please do like, subscribe, comment and share. Thank you so much.